It's not a game, it's a rage thing.
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही बेहतरीन आइडियाज़ जो कि है होम से रिलेटेड। अक्सर जो बेकार चीज़ें होती हैं, मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि उनका मैं कैसे Reuse करूँ, मैं कैसे रिसाइकलिंग करूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को हम।
तो सबसे पहले उन बेकार सामान को बाहर निकालिए और जो टूट फूट चुके हैं उन्हें इमीडिएटली थ्रो करें और जो सही कंडीशन में है तो सोचिए उनसे हम क्या-क्या जुगाड़ लगा सकते हैं।
इन बेकार चीज़ों से हम अपने घर को डेकोरेट कर सकते हैं, अपने घर को वेल ऑर्गेनाइज रख सकते हैं।
तो मेरे पास है ये एक table cover, तो जो साइड से काफ़ी ख़राब हो चुका है और इसमें बड़े-बड़े छेद हो चुके हैं। तो मैं क्या करूँगी, जहाँ से ये ख़राब हो चुका है उसे मैं कट करके अलग करूँगी। जब हम इन बेकार चीज़ों का Reuse करते हैं तो दो बेनिफिट होते हैं। एक तो मदर इंडिया की हेल्प होती है, क्योंकि जब हम इन बेकार चीज़ों को थ्रो करते हैं तो कहीं ना कहीं हम पर्यावरण पर भी असर डालते हैं। दूसरा, हम पैसों की बचत कर सकते हैं। तो इस प्रकार से मैंने एक साइड को कट किया, इसे भी मैं यूज़ में लाऊंगी और इसी प्रकार से मैंने दूसरी साइड को भी कट किया। तो इस प्रकार से मेरे पास तीन पीस निकल कर आए जो बिल्कुल सही कंडीशन में है। तो इन्हें मैं स्टिच करूंगी। इन्हें पेस्ट भी किया जा सकता है, लेकिन मैं इन पर स्टिच ही लगाऊंगी। किसी भी काम को करने की जब हमें इच्छा शक्ति होती है तो वो काम ज़रूर सफल होता है। table cover के इन तीनों पीस को मैंने कुछ इस प्रकार से ज्वाइंट किया कि एक बहुत ही अच्छा पैटर्न निकल कर आया। तो इससे मैं माइक्रोवेव भी कवर कर सकती हूँ या फ्रिज के अपर पार्ट को भी कवर कर सकती हूँ।
It's not a game, it's a rage thing.
Second है मेरे पास ये ड्राई फ्रूट्स का बॉक्स जो काफ़ी स्टडी भी है। तो देखते हैं इससे मैं क्या बना पाती हूँ। table cover में से मैंने जो ख़राब पार्ट को कट किया था उसी में से मैंने कुछ अच्छे पार्ट को निकाला। तो अब मैं इसके साइज में इसे कट कर लूँगी।
कट करने के बाद इस पीस को मैंने इसी बॉक्स में पेस्ट किया। तो अब इसमें मैंने बनाने थे डिवाइडर। इसके लिए मैंने दो कार्डबोर्ड के पीस कट किए। इन्हें भी इसी table cover के ख़राब पार्ट से मैंने कवर किया। ऐसा करने से ये देखने में बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कि हमने इसे किसी मिठाई या ड्राई फ्रूट के डिब्बे से बनाया है। और इस प्रकार से दोनों कार्डबोर्ड के पीस को मैंने इससे कवर किया और इन दोनों पीस को मैंने इस प्रकार से बॉक्स में पेस्ट किया और ये बन गए मेरे डिवाइडर। अब मैं इन्हें पूरी तरह से सूखने दूंगी। अब ये जो ऊपर नेम लिखा है इसे छुपाने के लिए मैंने इसी table cover के ख़राब पार्ट के पीस से एक फ्लावर कट किया। फ्लावर कट करने के बाद इसकी मैंने फिनिशिंग की। फ्लावर की फिनिशिंग करने के बाद इसे मैंने इसी बॉक्स के ऊपर पेस्ट किया और इस प्रकार से बन गया एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्गेनाइज़र। तो इसे मैं बनाने वाली हूँ अपना jewellery box. आगे बहुत ही खूबसूरत सा एक हैंडल दिया गया है। तो इस प्रकार से इसमें मैंने अपने सभी इयररिंग्स रखे।
It's not a game. It's a rage thing.
जब मैंने इस बॉक्स के ऊपर इस फ्लावर को पेस्ट किया तो मुझे इतना खूबसूरत लगा कि मेरे माइंड में आया क्यों ना मैं इसके सारे फ्लावर को कट कर लूँ और जब भी मैं कोई डेकोर आइटम बनाऊंगी तब मैं इनका यूज़ कर सकती हूँ। तो मैंने इस table cover के जितने भी ख़राब पार्ट था उससे मैंने सारे फ्लावर को कट कर लिया क्योंकि फ्लावर काफ़ी अच्छी कंडीशन में थे।
It's not a game.
और यही एक फ्लावर पैच यदि मार्केट से लेने जाएंगे ना तो बीस रुपए से कम नहीं मिलेगा, लेकिन मैंने इन्हें एकदम फ्री में बनाया है। तो इस प्रकार से एक फटे हुए पुराने से table cover से मैंने बनाया एक फ्रिज का अपर पार्ट कवर और एक सुंदर सा मैंने jewellery box बनाया और कुछ इसी से मैंने पैच कट किए जिससे मैं डेकोर आइटम बना सकती हूँ। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यदि आपके पास भी ऐसा ही कोई table cover होता तो आप इसे थ्रो करती या इससे ऐसा ही कुछ बनाती।
वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।
तो मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Okay friends, bye bye.
Game. It's a rich thing.